तो इस समय भारत और रशिया के लिए एक महत्पुन खबर आया है और एक मुद्दे के उपर भारत ने रशिया को साफ इनकर कर दिया है दरसल आप लोगों को पता है कि रशिया से कच्चा तेल खरिदने से हमारे जो ब्यापार है रशिया के साथ बो 40 बिलियन डॉलर से उपर चला गया है और इसके कारण से रशिया के पास बिलियन सब डॉलर के एमाउंट में हमारे रुपाय पड़ा हुआ है इस बिशया में मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि रशिया ने भारत से शिकायत की थी और भारत ने इस रुपी को कैसे खरच किया जाए वो सॉल्यूशन भी दिया था पर अब रशिया ने इसके जवाब में भारत को बोला है कि आपके इरान के साथ एक बड़ा ब्यापार होता है और इस ब्यापार का पेमेंट हम रूपी में कर देते हैं बाद में हम और इरान मिलके इस पेमेंट का आदान प्रदन कर लेंगे लेकिन रशिया अगर इस payment को कर देता तो रशिया इरान से drone और हतियार खरीद लेगा जो कि वो Ukraine यूद में इस्तेमाल कर सकता है इसलिए भारत ने इस deal से साफ इंकर कर दिया है क्योंकि भारत इस deal से international नियम को तोड़ सकता है तो आप लोग इस विशाय में क्या सोचते हो नीचे कॉमेंट करके बताओ और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करके जाना